मेश राशी आज आपको एक अप्रत्याशत स्रोच से धन लाब होने की संभावना है सटावध्यम शेयर बाजार में और छोटी अवधी के निवेश में सफलता मिलने की आज पूरी संभावना दिख रही है आपका वित्य भाग ये उच्छ चल रहा है बस आप अपने आवेक पर लगाम लगाने की कोशिश करें और आप अपनी वित्य सुरक्षा का आनन भी ले पाएंगे आज आप कुछ धन दान भी दे सकते हैं विशब राशी एक दोस्ति याई गाइड के माध्यम से शात्रों को एक नया करियर विकल्प मिल सकता है और आप अपने करियर के रूप में इसे चुन सकते हैं पर आपको एक गहन अनुसंधान की सलाह दी जाती है आज पेशेवरों में नई उर्जा का संचार हो सकता है ये किसी भी परियोजना को शुरू करने के लिए एक अच्छा दिन है सहकर्मी आपके मददगार साबित होंगे और आप एक टीम के नेता की भूमिका अच्छी से निभाएंगे मिथुन राशी आज के दिन उधार दिये हुए पैसे आपको वापस मिल सकते हैं आज के दिन आपे कैसे व्यक्ती से भी मिल सकते हैं जिससे आप पहले से जानते हों और वो आपकी काफी हद तक आपकी भविश्य में आय को बढ़ाने में मदद कर सकता है और यहां तक की यह व्यक्ती आपको अच्छी आयवाली नौकरी दिलाने में भी मदद गार सावित होगा जिससे आगे चल कर आपके करियर की दिशा भी परिवर्तित हो सकती है करक राशी हलाकि आप अपने कारिक्षेतर से संतुष्ठ हैं और आगे की तरफ जा रहे हैं लेकिन ये समय अपना हुनर रच नात्मक्ता एवं प्रतिबधता को दिखाने का है और हो सकता है कि आपको अपनी परिवार की प्रतिबधता को पीछे छोड़ना पड़े लेकिन ये आपके करियर को आगे ले जाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है अगर आप इस काम को सही धंग से कर पाएंगे तो ये आपको उस मंजल तक ले जा सकता है जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी आपको अपने घर और कारिक्षेत्र में सामंजस भिठाना होगा ताकि आप दोनों क्षेत्रों का आनंद उठा सके सिंग राशी जो लोग अध्यन में कारेरत हैं उनकी महनत का फल पाने के लिए ये एक अच्छा समय है यही चीज काम कर रहे पेशेवरों के लिए भी लागू होती है सफलता और प्रशंसा आपको मिल सकती है लेकिन अगर आपने कोई निवेश नहीं किया है तो उसमें आपको नुकसान होगा इसलिए निवेश की योजना को आज ठंडे बस्ते में डाल दें और शुप समय का इंतिजार करें कर्ल्या राशी आप अपने सभी लक्षों को समय पर पूरा करेंगे और कारिक्षेत्र में शांती का माहल रहेगा लेकिन व्यापार के मामलों में किसी भी समझोते पर हस्ताक्षर करने से पहले कानूनी विशेशग्यों की परामर्श अवश्य ले ले धोकाधड़ी की संभावना है यदि संभव हो तो अपनी व्यापारिक सौधों को दूसरे दिन पर टाले और अपने सहयोगियों की विश्वस्नियता का मुल्यांकन करें तुला राशी संतुलन बनाना आज प्रमुक विशे रहेगा और आप अपनी आय और व्याप के बीच एक संतुलन हासिल करने की कोशिश करेंगे आज अपनी आय के पूरक के लिए एक दूसरी नौकरी की तलाश शुरू कर सकते हैं और आज आपको एक बहुत अच्छा आफसर मिलने की संभावना भी दिख रही है साथ ही साथ आप अपने व्याप को भी नियंतर्त करने के लिए खर्चों पर आज लगाम लगाएंगे व्रिश्चिक राशी आज का दिन अपने विरोधियों को आम अंतर्त करने एवं अपने बुन्यादी धाचे और अपनी ताकत को दिखाने का सही समय है इसकी वज़े से आपके धोर विरोधि बोली से पहले ही हार जाएंगे या किसी परियोजना पर आप अपने हस्ताक्षर कर पाएंगे जो कि आपके व्यवसाय को आगे की ओर ले जाएगा उच्छी प्रतिष्ठा वाला पद आपको प्रदान होगा जो कि आपकी ताकत और धन में प्रिधी करेगा धनुराशी आप पर अपने व्यक्तिगत और व्यवसाय की भारी जिम्मेदारियों का भार है इसलिए आपको अपने समय का प्रबंद उचित तरीके से करना होगा हलाकि आपके सहकर्मी आपकी मदद के लिए आगे आ सकते हैं मगर आप उनसे सहीयोग की मांग करें और अधिक्ता में कुछ न कहें क्योंकि एक बिंदू से आगे वे आपको ना भी कह सकते हैं आप में भवेशी की योजना बनाने के लिए आज आवश्य कूरजार रहेगी मकर राशी एक मालिक के रूप में अपने अधिनस्तों के लिए आप में एक दिल है उन्हें जादा उच्छा के साथ प्रदर्शन करने के लिए आपकी प्रशंसा की जरूरत है उनसे बात करें और उन्हें प्रोचसाहित करने के लिए आप किसी पार्टी का आयोजन भी कर सकते हैं वे इसके लिए आपका आदर करेंगे आप एक बड़ी परियोजना के लिए उन्हें प्रेरिद्भी करते रहें उनके साथ हसी मजाग करें ताकि वो आपके साथ समाने हो पाएं आप अपने विशाल नेतरत्व के गुणों का आज प्रयोग करें कुम्भ राशी आप यात्रा और समाजिक्ता से जुड़े व्यवसायों से जुड़ सकते हैं आप अपने आपको आगे बढ़ाएं क्योंकि आप महान महत्व के लोगों के साथ बहुत अच्छा जाल या समवाद स्थापित करने में सक्षम हैं आपके आसपास क्या हो रहा है इस पर भी ध्यान दे आपके प्रतियोगी आपके करियर में आगे बढ़ने के लिए एक कड़ी प्रतिस पर्धा आपके समक्ष प्रस्तोत करेंगे मीन राशी आज आप अपने करियर को नए सिरे से शुरू करेंगे आप एक नियोकता से दूसरे की तरफ अपना रोग कर सकते हैं क्योंकि ये नया आफसर आपको आगे बढ़ने के मौके देगा लेकिन धोकादड़ी के प्रस्तावों से सावधान रहें क्योंकि कोई आपकी ख्षमता और चतुराई का अनुचत लाब लेने के लिए लंबे समय से प्रयासरत दिख रहा है